अगर आपको भी वीज़ा में प्रॉब्लम आ रही है बार बार रिफ्यूज़ल आ रहा है या कोई ना कोई अड़चन पड़ती जा रही है, आप बार बार जाने का प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं और कुछ ना कुछ अड़चन पड़ जाती है तो आपको कुछ आज रेमेडीज़ देने जा रही हूँ। राधे राधे दोस्तों, मैं हूँ टैरो दिव्या और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। अपने चैनल पर मैं आती रहती हूँ छोटी छोटी इजी एंड सिंपल रेमेडीज़ लेकर जो आपकी लाइफ को इतनी ईजी बना देते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। कुछ टैरो रीडिंग्स लेकर, न्यूमरोलॉजी की बातें लेकर और कुछ ऑकल्ट साइंस की बातें लेकर। तो चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। मैं बात कर रही थी वीज़ा की, जिनके प्रॉब्लम आ रही है, चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा हो, चाहे वो विजिटर वीज़ा हो, कोई भी किसी भी तरह का वीज़ा हो, आप ये रेमेडीज़ करके अपने वीज़ा को अप्रूव करा सकते हैं। तो चलिए पहली रेमेडी सुनिए। बहुत ही सिंपल रेमेडी है। आपने करना क्या है, फ्राइडे के दिन, शुक्रवार के दिन वाइट कलर का रुमाला लाइए और उसे गुरुद्वारे में चढ़ा आइए। सच्चे मन के साथ चढ़ाइए, चढ़ा के आइएगा और भगवान के आगे प्रार्थना करके आइएगा कि हमें जल्दी से जल्दी वीज़ा लगवा दें। ये तो थी पहली रेमेडी। अब सुनिए दूसरी रेमेडी। आपने सात अम्ब्रेला लेने हैं ब्लैक कलर के। हाँ जी, ब्लैक कलर के सेवन अम्ब्रेला आपने लेने हैं और शनिवार के दिन, सैटरडे के दिन इनको दान कर देना है। आप इसको दान करते हुए ये अफर्मेशन देंगे कि आपका जो है सारी ब्लॉकेज खुल जाए, आपकी प्रोसीजर में जितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जितनी भी अड़चनें आ रही हैं, सब साफ़ हो जाएं। तीसरी रेमेडी सुनिए। ये थोड़ी सी टफ रेमेडी है क्योंकि आपको रेगुलर करनी पड़ेगी, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। आपका जितना भी वेट है, मान लीजिए आपका 50 केजी वेट है, तो आपने 50 केजी सतनाजा लेना है। सतनाजा होता है सात अनाजों का मिश्रण। ये आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप में बड़े इजीली मिल जाएगा, इसमें प्रॉब्लम नहीं आती है। अब आपने क्या करना है, थोड़ा थोड़ा करके, आप इसे चाहिए तो थोड़ा थोड़ा करके भी ला सकते हैं, एकदम से 50 किलो घर पे ला के मत रखिएगा। आप एक दो किलो ले आइए, but make a note of it कि लाइक मैंने अगर पचास किलो लाना है, आज मैं दो किलो लाया हूँ, नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीक आप लिख सकते हैं कि आज मैं तीन किलो लाया हूँ। आपने उसको ट्रैक करना है कि वो फिफ्टी के जी ही होना चाहिए, मतलब आपके वेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। एटी के जी है तो एटी के जी ले आइए, ठीक है। इस तरह से आपने थोड़ा थोड़ा अनाजा सतनाजा जो है वो पक्षियों को देना है सुबह सुबह के टाइम पर। उसके बाद अगर आपका एक सर्कल जैसे ख़त्म हो जाता है तो आप सेकंड सर्कल शुरू कर दीजिएगा और ये सर्कल एक दो सर्कल करने में ही आप देखिएगा कि आपका जो वीज़ा का प्रोसीजर है वो बहुत ही जल्दी से और बहुत ही स्मूथली जो है आगे बढ़ने लग गया है। ये रेमेडी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, आप ज़रूर करिएगा। इसमें मैंने देखा है कि मेरे क्लाइंट्स के ही जिनके खुद के रिफ्यूज़ल लग रहे थे उनके वीज़ा अप्रूवल आए हैं। तो ये वाला जो रेमेडी है ज़रूर करिएगा, सतनैजे वाली। और जो मैंने फ्राइडे की रेमेडी बोली है, जो आपने रुमाला चढ़ाना है, इसको भूलिएगा मत, ज़रूर करिएगा। और जब भी जब भी आप किसी अच्छे काम के लिए जा रहे हैं, जैसे कि आप आइल्स का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या आप कुछ भी वीज़ा के किसी भी काम से जा रहे हैं, चाहे आप अपने ये जो होते हैं कंसल्टेंट, उनसे मिलने जा रहे हैं तो आपने घर से गुड़ मुँह लगा के जाना है, गुड़ खा के जाना है। ये छोटी छोटी टोटके करिए, छोटी छोटी चीज़ें कर लीजिए, आप देखिए कि आपकी ज़िंदगी कितनी स्मूथ हो जाएगी, आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो कम होनी शुरू हो जाएगी। तो ये थी मेरी आज की रेमेडीज़। चलती हूँ, जल्दी ही मिलूंगी नई रेमेडीज़ के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।